हाय फ्रेंड्स, मैं पंपी GREEN GARDEN ASSAM channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ आप लोग सभी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और अपने अपने कामों में खूब अच्छी तरह से बिजी हैं। फ्रेंड्स, मेरे Gerbera के प्लांट में अभी फूल खिलनी स्टार्ट हो गई है और बहुत सारे kaliya भी ये देखिए फ्रेंड्स बननी स्टार्ट हो गई है। और पिछले वीडियो में फ्रेंड्स मैंने आप लोग को एक Gerbera का प्लांट दिखाया था जिसमें बहुत सारे kaliya आई हुई थी। अब उनमें फ्रेंड्स जो kaliya थे वो अभी पूरी तरह से खिल चुके हैं और कुछ kaliya अभी खिलनी बाकी है, तो मैं वही आज आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। किस तरह से उसमें अभी फूल खिले हुए हैं और कौन से कलर में निकला है दिखाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं। इस Gerbera के प्लांट में आपने जो kaliya देखी थी, अभी कुछ kaliya उनमें खिल चुके हैं। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलर निकल के आया है और कुछ kaliya अभी खिलनी बाकी है। और कुछ देखिए नीचे की तरफ बहुत सारे छोटे-छोटे ये देखिए kaliya बन रही है और बहुत ही प्यारा लग रहा है पिंक और येलो शेड में। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इन मेरे जितने भी फ्लावरिंग प्लांट्स हैं मैं सभी में किचन वेस्ट लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ और साथ ही साथ सरसों की खली की भी लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं हर पंद्रह पंद्रह दिन में सभी प्लांट में देती हूँ फ्रेंड्स। और ये येलो वाला और मिट्टी के पॉट में फ्रेंड्स लगे हैं तो इसकी मिट्टी जल्दी ही सूख जाती है, तो मैं पानी भी मिट्टी को चेक करके ही देती हूँ। अगर ये पूरी तरह से इसकी मिट्टी सूख जाए तो इनके जो फूल होते हैं फ्रेंड्स वो झुलस जाते हैं नीचे की तरफ और मुरझाए से होते हैं। तो फ्रेश तरोताज़ा फूल दिखने के लिए फ्रेंड्स इसकी मिट्टी को चेक करके आप लोग पानी दीजिएगा। बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो बस इतना ही। आप लोग को मेरा ये खिले हुए फूल दिखाने जा रही थी, तो कैसा लगा ये मेरे खिले हुए Gerbera के फूल? अच्छा लगा तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल में आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Okay friends, bye.